तेईस और चौबीस तारीख को, तेईस और चौबीस तारीख को पटवारी का एग्जाम है, ठीक है। तो पटवारी का एग्जाम आप देने जा रहे हो तो क्या एग्जाम में आप कोई चीज़ साथ लेके जाए और क्या चीज़ें साथ ना लेके जाए, ताकि आपको एग्जाम में फालतू का टाइम वेस्ट ना हो और फालतू परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो सबसे पहले कि आप कीमती आभूषण वगैरह अपने साथ लेकर नहीं जाए, ठीक है, सोने चांदी की चीज़ें वगैरह, क्योंकि देखो चोरी होने का चांस रहता है। और सेकंड थिंग कहता है my dear friend, वो है कि मास्क जरूर लगा के जाए, अपने मुंह पर फेस मास्क जरूर लगा के जाए, क्योंकि देखो कोरोना अभी तक खत्म नहीं हुआ है, ऑफिशियली खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पर अगर आपका मास्क नहीं होगा तो वहाँ पर खरीदोगे दस बीस रुपये ज़्यादा लग जाएंगे, तो आप इस चीज़ को अवॉइड करें और मास्क अपने साथ ज़रूर लेके जाएँ। फिर आता है कि एडमिट कार्ड जरूर साथ लेके चले जाए, वरना पहुंच गए एग्जाम देने और पता चला एडमिट कार्ड ही नहीं है, ठीक है। और दो से तीन एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी और साथ में ले जाए, ताकि क्या है R S R T C roadways में फ्री है तो उनको वो एडमिट कार्ड देना होगा। और उसके साथ अपनी फ़ोटो आईडी जरूर ले जाए, Aadhaar card, driving licence, centre ID, passport कुछ भी ले जा सकते हैं। और एक साथ में एक फ़ोटोग्राफ जरूर लेके जाए, एक फ़ोटो और एक ब्लू बॉल पेन, ठीक है, नीला पेन जरूर लेके जाए। ये चीज़ें अपने साथ ले जाए। और एक कहता है कि डेढ़ घंटे पहले पहुँचे। जो फर्स्ट शिफ्ट फॉर एग्जांपल दस बजे स्टार्ट होगी तो साढ़े आठ बजे रिपोर्टिंग टाइम में, तो आप साढ़े आठ नहीं आठ बजे ही पहुंच जाओ, ठीक है। आधा एक घंटा आप एग्जाम जो रिपोर्टिंग टाइम है उससे भी पहले पहुंच जाओ, ताकि आपको क्या है कि जो जांच वगैरह होती है तो इजीली आपकी हो जाए। वरना देखो अभी भी आपने रेट में सुना होगा कि कई सारे एग्जाम कैंडिडेट लेट हो गए थे, जांच में लेट होने की वजह से उनको एग्जाम नहीं देने दिया गया। तो देखो गलती उनकी होती है, भुगतना अपने को पड़ता है। तो इन चीज़ों से अपने आप को बचा के रखें, ठीक है। और ड्रेस कोड सबसे इंपॉर्टेंट है, ड्रेस कोड का ध्यान रखें। तो ड्रेस कोड में ये कहते हैं कि मास्क जरूर लगाएं सबसे पहले। ड्रेस कोड में सबसे पहले मास्क लगा के आए। उसके बाद कहता है आधी आस्तीन का shirt for male, for male half आस्तीन का टी शर्ट पहन सकते हो, हाफ आस्तीन का शर्ट पहन सकते हो, फुल आस्तीन का ना पहने वरना आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। या तो आप नॉर्मल पैंट पहन लो या फिर आप स्लीव लोअर पहन के चले जाओ। और यार देखो जूते मत पहन के जाओ, वहाँ ऑब्वियसली खुलवाएंगे, श्योर है कि वहाँ पर आपके जूते खुलवाएंगे, तो क्यों ना आप चप्पल पहन के चले जाओ, स्लीपर पहन के चले जाओ। यार अब तो स्लीपर में भी जांच होगी, क्योंकि पहले स्लीपर में ही चोरियाँ हुई थी, ठीक है। फिर my dear friend जो नेक्स्ट आता है कि महिला अभ्यर्थी सलवार सूट पहन सकती है, साड़ी पहन सकती है, लेकिन कुर्ता या ब्लाउज जो पहनते हो वो आधी आस्तीन का होना चाहिए, फुल आस्तीन नहीं, ठीक है, फुल आस्तीन नहीं होनी चाहिए, आधी आस्तीन होना चाहिए, ठीक है। और नॉर्मल अपने जड़ाऊ पिन, किसी भी प्रकार के जड़ाऊ पिन फूल वगैरह लेकर नहीं जा सकते हो अपने माथे पे, ठीक है। नॉर्मल रबड़ बैंड लगा के जाएं, क्योंकि वहाँ पर जब चेकिंग होती है तो बाल वगैरह सारे चेक करते हैं, बाल वगैरह भी खुलवा दिए जाएंगे। तो देखो आप जितना सिंपल होकर जाओगे ना उतना आपके लिए सहूलियत होगी, ठीक है। तो आपको कोई फालतू का हेडेक नहीं होगा। तो मेन चीज़ें आपको क्या ले जानी है, मुंह पर mask, half T shirt, admit card, admit card के साथ आपका आइडेंटिटी कार्ड, एक पासपोर्ट साइज फोटो, एक पासपोर्ट साइज फोटो, ध्यान से सुनना, पासपोर्ट साइज फोटो और ब्लू बॉल पेन क्लियरली दिया है, ब्लैक मत ले जाना, ब्लू ब्लू बॉल पेन, नीला कलर का पेन लेके जाना, वो तीन वाला आता ना ट्रांसपेरेंट, वो वाला, ठीक है। तो इस प्रकार वो टाइम पे जरूर पहुंच जाना एग्जाम सेंटर पर, वरना पता चला सारी चीज़ें साथ में है और टाइम पे नहीं पहुंचे, एग्जाम नहीं देने दिया, ठीक है। ऑल the best सबको। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दे। Thank.